दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Kalanchoe flower plant की repotting आप लोग कैसे करेंगे। बेस्ट टाइम है, आप आपके Kalanchoe flower plant की repotting कर लीजिए। मेरे पास ये दो Kalanchoe flower plant है, एक रेड कलर की है, एक वाइट कलर की है। अभी इसमें फ्लावर नहीं है, लेकिन आने वाले समय में बहुत ज़्यादा फ्लावर खिलने वाले हैं। छोटे छोटे प्लांट है और ये दोनों प्लांट को मैं बहुत बड़े बना लेंगे। आगे चल के आप लोग भी देख पाएंगे कि मेरे Kalanchoe flower plant काफ़ी ज़्यादा बड़े हो चुके हैं, बहुत बुशी बन चुके हैं और बहुत ज़्यादा फ्लावर खिलने वाले हैं। तो ये दोनों प्लांट की repotting अभी करेंगे और बहुत ही अच्छा एक सॉइल मीडिया मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आप लोग काइंडली आखिर तक बने रहिएगा। सबसे पहले पॉट चूज करना है हमको। देखिए मेरे जो दो प्लांट लगा हुआ है दोनों ही छोटे छोटे पॉट में लगा हुआ है। एक चार इंच की पॉट में लगे हैं, एक ढाई इंच की पॉट में लगा हुआ है। लेकिन हम क्या करेंगे, दोनों प्लांट को सिक्स इंच पॉट में लगाएंगे। ये है सिक्स इंच की पॉट, एक इधर रख लेते हैं, एक इधर रख लेते हैं। ये सिक्स इंच की पॉट है, आप लोग देख पा रहे हैं। सिक्स इंच की पॉट में ही हम ग्रो करेंगे दोनों प्लांट को। इसके लिए सॉइल मीडिया क्या होगा, चलिए मैं सॉइल मीडिया भी दिखाता हूँ कि सॉइल मीडिया क्या होना चाहिए, मैं कैसे ग्रो करता हूँ। इसके लिए जो सॉइल मीडिया होना चाहिए, मैं बिल्कुल सॉइललेस मीडिया में ग्रो करता हूँ। देखिए ये है सैंड, अस्सी परसेंट सैंड, और ये है कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, और सैंड के ऊपर रखा हुआ है ये है नीमखली, आधी मुट्ठी नीमखली। हम क्या करेंगे, एक बाउल ले लेंगे नापने के लिए। तो हमने आठ बाउल लिए हैं सैंड, दो बाउल लिए हैं कंपोस्ट और आधी मुट्ठी लिए है हमने नीमखली। और इसको बहुत ही अच्छा से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने से हमारे पास एक बहुत ही अच्छे सॉइल मीडिया तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये सब बहुत अच्छा से मिक्स कर लेंगे। और मेरे पास जो सैंड है, सैंड बिल्कुल छाना हुआ नहीं है, इसके अंदर बड़े बड़े टुकड़े भी होंगे। ज़्यादा बड़े पार्टिकल्स होगा तो उसको मैं अलग कर दूंगा और थोड़े छोटे छोटे बजरी होंगे तो उसको रहने देंगे एज it is. क्योंकि आप अगर Kalanchoe flower plant की repotting करेंगे तो Kalanchoe flower plant आप सिंडर मीडिया में भी repotting कर सकते हो। तो बजरी अगर रहेगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। और मैं हमेशा इसी मीडिया में ही लगाते रहते हैं। और लास्ट टाइम भी मैंने आप लोगों को कुछ वीडियो शेयर किया था, आप लोगों ने देखा है मेरे Kalanchoe flower plant कितने अच्छे चलते हैं और बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है हमको। कोई भी कंपोस्ट अगर डिगले बन चुके हैं तो उसको आप तोड़ दे, छोटे छोटे कर लीजिए।
इतने बड़े बड़े अगर कुछ मिलेंगे तो इसको हम सिर्फ अलग करेंगे, नहीं तो अलग नहीं करेंगे। ये देखिए, इसको सिर्फ अलग करेंगे। ये हमारे सॉइल मिक्स हो चुके हैं, आपको इसके साथ कुछ भी और मिक्स करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। हमको सबसे पहले एक प्लांट निकालना है। देखिए, प्लांट निकालने के लिए हम ऐसे प्लांट की दोनों साइड से उंगली डालेंगे और ये जो पत्थर है इसके ऊपर ऐसे करके हल्का सा ठोकर मारेंगे तो क्या होगा, हमारे फ्लावर प्लांट ये देखिए निकल के बाहर आ चुके हैं। इसमें कुछ सॉइल आपको देखने को मिल रहा होगा, क्योंकि ये फ्लावर प्लांट मैंने परचेस करके लेकर आए थे कहाँ से, नर्सरी से। तो इसका कुछ सॉइल हमको अलग कर देना है, क्योंकि इतनी ज़्यादा सॉइल हम नहीं रखेंगे, नहीं तो इसका रूट रॉट होगा। ये देखिए, हमने बहुत सारे सॉइल अलग कर दिए हैं, थोड़ी सी सॉइल रखे हैं, कुछ राइस हस्क भी था इसके साथ। ये देखिए, इसके बाद हमको repotting करना है। हम क्या करेंगे, सिक्स इंच की जो पॉट है ये पॉट हमने ले लिए हैं। इसमें बाउल से अभी हमको ये पॉट में बाउल से हमको कुछ मीडिया जो हमने तैयार किया है ये मीडिया डाल देना है। ये देखिए, हमने डाल दिए हैं। डालने के बाद अब ये जो प्लांट है, प्लांट को इसकी ठीक बीचों बीच बैठा देना है। ये प्लांट को अच्छा से बैठा लेंगे, थोड़े से और मीडिया हम डाल लेंगे। डालने के बाद हल्का हाथों से फैला देंगे। फैलाने के बाद ये देखिए बहुत अच्छा से हम बैठा देंगे। ये हमने बहुत अच्छा से बैठा दिए हैं। इसके बाद हमको फिल कर देना है हमारे जो मीडिया है मीडिया से। Kalanchoe flower plant आप अगर सॉइललेस करके भी रखेंगे, बेयर रूट करके रखेंगे काफ़ी लंबी समय तक, इसके बाद भी Kalanchoe flower plant मरता नहीं है, ड्राई नहीं होता है, याद रखिएगा। तो आप अगर सॉइललेस करके लगाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये फ्लावर प्लांट को हमने बहुत समय नहीं हुआ है, समर सीजन में ही हमने परचेस किया था और इसके साथ काफ़ी ज़्यादा सॉइल था। देखिए सॉइल अलग करके हमने अभी लगाए हैं। अभी एक टूल्स ले लेंगे, टूल्स की हेल्प से ये जो मीडिया है मीडिया को हम प्रेस कर देंगे। इससे पहले कि मैं और एक प्लांट लगा लेता हूँ।
ये जो छोटे प्लांट देख रहा है, ये छोटे प्लांट को मैंने कटिंग से ग्रो किया था, तो इसका मीडिया कुछ अलग होगा। देखिए इसको भी मैं ये पॉट में लगाएंगे, लेकिन इससे पहले हमको ये प्लांट को निकालना है। निकालने के लिए हम सेम तरीके से निकालेंगे, दो उंगली ऐसे डाल देंगे। डालने के बाद हमको ये जो पत्थर है, पत्थर के ऊपर ही ठोकर मार देना है। ये हमने मारे हैं और देखिए नीचे सिंडर है और इसमें देखिए रेत है। मैं हमेशा अभी जो आप लोगों को शेयर किया है मीडिया, सेम मीडिया में मैं लगाते रहता हूँ। ये देखिए बहुत ही शानदार रिजल्ट है, बहुत शानदार रिजल्ट है। अभी ये जो पॉट है, पॉट में फिर से कुछ मीडिया यानी कि सॉइललेस मीडिया डाल देंगे और इसके बाद हल्का हाथों से हम प्रेस कर देंगे फैला के। और ये प्लांट को बहुत ही आराम से यहाँ पर बैठालना है, नहीं तो हमारी जो मीडिया है ये बिखर सकते हैं। ये प्लांट को आसानी से आप रिपोर्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए हमने बैठाल दिए हैं और कुछ भी नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे, ये मीडिया से फिर से फिल कर देंगे, चारों साइड से हम मीडिया डाल देंगे। ये देखिए ऐसे करके हम मीडिया डाल देंगे। ये हमने डाल दिए हैं। इसके बाद हमको एक टूल्स ले लेना है। टूल्स की हेल्प से हम सॉइल को प्रेस करेंगे। ये जो मीडिया है, मीडिया को प्रेस कर देंगे एक टूल्स की हेल्प से, देखिए, ताकि कोई भी एयर बकेट ना रहे। दोनों फ्लावर प्लांट की repotting हो चुके हैं। अभी मैं वाटरिंग करूंगा। देखिए मैंने और एक प्लांट की भी repotting कर ली है और अभी हमको पानी डालना है। मैं पानी लेकर आए हैं, ये पानी धीरे धीरे करके पॉट में डाल देंगे। तब तक आपको डालते रहना है जब तक आपकी पॉट की ड्रेनेज होल से पानी पासेस नहीं हो जाएगा, तब तक आपको पानी डाल देना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। पानी डालना हो चुके हैं, तीनों पॉट की ड्रेनेज होल से पानी पासेस होना स्टार्ट हो चुके हैं। एनाफ अभी मैंने जैसे बताया है उसी हिसाब से आप लोग इसको रखिए। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को पूरा जानकारी प्राप्त होगा। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.